वस्बाइट की खबरी लगातार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और पैल आइकॉन को दबाएं इस खबर के प्रावज़क है कोरोना वाइरस देश वे दुनिया के लिए जितना खतरनाक है उसे कहीं साथा खतरनाक अब वे लोग नज़र आ रहा है जो अपनी जान की परवाना करते हुए कोरोना का इलाज कर रहे करमचारियों पर हमला कर रहे हैं इन करमचारियों को लगतार निशाना बताया जा रहा है। आज मुरादबाद हाजी ने मस्जिद इलाके में स्वास्वे पुलिस विभाग की टीम पर अनपड वे जाहिल लोगों ने पत्राव कर दिया। इस पत्राव में कई स्वास्वे पुलिस कर्मी घायल हुए है। की मस्जिद इलाके में हुई। दरसल कोरोना पॉजिटिव सर्तास की दो दिन पहले मौत हो गई थी। आज स्वास्विभाग की टीम पुलिस लेकर इलाके का परिक्षिन करने पहुँची थी। इस दोरान टीम पर पत्राव शुरू हो गया। मूपर कपड़ा बांदे युवकों ने पत्राव किया। कुछ छतों पर महिला को भी पत्राव करते हुए देखा गया। सूशना पाकर भारी पुलिस बल वहां पहुँच गया है। फिलहार स्तिती तनाव पून लेके नियंतरन में बताई जा रही है। इस ख़बर में इतना ही देखते रहे ये फर्स बाइस जीवी। यहां पर कोरोना पॉजिटिव एक विक्ति की मृत्ति हुई। जिसके संबंद में उनके फर्स लेयर कॉन्टाक्ट फैमिली के सदस्यवादी की कॉरिंटाइन और आइसोलेशन की प्रक्रिया प्रिचलित थी। उसके संदर में मेडिकल टीम और पुलिस टीम यहां पर आई थी। जब परिवार वाले इस सब में अपने बाहर निकल रहे थे उसी दोरान सडेनली यह काफी घना इलाका है टेंस गलियों में से सौदेडसों का एक भीड आई और पत्थराव करके यहां से भाग गई। जिसमें पुलिस की गाड़ी भी और एंबुलेंस भी छतिक्रस्त हुई है और यहां पर जो फैमिली के लोग हैं उनको हम लोग अब आगे कॉरिंटाइन की प्रक्रिया कर रहे हैं यहां पर सभी अधिकारी मौजूद हैं इस्तिति पूरी तरिके से नियंत्रण में जिन लो इसमें जो स्वास्तिकर्मी हैं उनमें स्वास्तिकर्मियों की चोटे आई है और उनको प्राइमरी इलाज के लिए बेजा गया है जैसा यहां पर अडिशनल स्यमों मौजूद है उनने बताया है और यह थाना नाक्पनी छेत्र पड़ता है मुरादवार्वार्वार्वार् जो भी सरकारी कारे में बाधा डाली गई है वर्तमान में धारा 144 का उलंगन किया गया है महामारी एक्ट में डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट में और साथी साथ राष्ट्रिय सुरक्षा अधिनियम के अंतरकत इसमें कारवाई की जाएगी क्योंकि यह पूरी तरीके से गल बाधा डालना बहुती कमभी शड़ी का अपराद है उसी सुसंगत धराओं में हम दोग कर वाएका है